फ्रेंड्स, आप लोग ये सीखना चाहते हो? मैं जानता हूँ आप लोग ज़रूर ये सीखना चाहते हो, क्योंकि डांस में बहुत ही यूज करते हैं। इसे हम बोलते हैं suicide kick up. मैं आपको सबसे आसान तरीके से बताऊंगा, सबसे हट के बताऊंगा, दुनिया के आसान तरीके से बताने वाला हूं। आप लोग इसे घर पर सीख जाओगे। जैसे मैं बताता हूं आपको उसी प्रकार इसकी प्रैक्टिस करना है। आप लोग इसे सेफ्टी का ध्यान देते हुए प्रैक्टिस करना है। आपको प्लेस जगह पर बिल्कुल भी नहीं करना है। आप लोग इसे ग्रास एरिया, सैंड एरिया, बालू या गद्दे पर या पानी पर इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। वहाँ भी आपको सेफ्टी के विशेष ध्यान देना है, क्योंकि लगने के बहुत चांस है, क्योंकि ये सबसे खतरनाक स्टंट है। kick up तो आप लोग कर लेते हो, इसे हम बोलते हैं suicide kick up. अपनी गर्दन के बल जाना होता है। मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। आप लोगों को वीडियो कट करके नहीं देखना है, आपको वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। और आप लोग मेरे चैनल पर नहीं हो तो आपको नीचे दिए गए रेड कलर की बटन को एक बार प्रेस कर देना है और साइड में बेल आइकन भी होगी, आपको उसे प्रेस कर देना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, एक मेरा फ्रेंड्स है वो सी के dance stunt उसका चैनल है, वो यूट्यूब पर वीडियो बनाता है। आप लोग जाइए यूट्यूब पर, वहाँ पर टाइप करिए सी के dance stunt और सर्च कर दीजिए, आप उनके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो अब मैं आपसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, यहीं से करते हैं ट्यूटोरियल की स्टार्ट। देखो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर खेत पर आ चुका हूँ, यहीं पर मैं आपको करके दिखाऊंगा कैसे करना। आप लोग भी इसी प्रकार कोई अच्छी फील्ड ढूंढ लेना, वहीं पर आपको प्रैक्टिस करना। आपके पास नहीं है तो इस प्रकार आप लोग गद्दे पर भी कर सकते हो। कोई भी हम स्टंट करते हैं तो सबसे पहले आपको एक्सरसाइज करना ज़रूरी होता है। पहले आप अपनी गर्दन कर लीजिए, क्योंकि देखो भूल चूक आप जैसे गिर भी जाते हो तो आपकी गर्दन ऐसी हो जाएगी, ऐसी ऐसी, आपकी गर्दन में चोट नहीं आएगी, आपकी गर्दन टूट नहीं सकती है। इसलिए आप एक्सरसाइज ज़रूर कर लेना। अब आपको करना कैसे है, देखो अपने हैंड की एक्सरसाइज करना, हैंड की ऐसे करके, और आपको इस हैंड पे करना। अब आपको ये हैंड पे करना, ऐसे आप कर लीजिए ऐसे करके। और आप अपनी कलाई की एक्सरसाइज कर लीजिए ऐसे करके, और आपको इस हैंड पे भी करना है ऐसे करके। मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा suicide kick up कैसे करते हैं। suicide kick up करने के लिए आपको नॉर्मल सी kick up आना चाहिए, वो भी नहीं आती तो फिर भी आप सीख जाओगे। देखो फ्रेंड्स, पहले तो आपको नॉर्मल सी kick up आना चाहिए। कुछ kick up इस प्रकार होती, मैं आपको बता देता हूँ। ये kick up तो आपको आना चाहिए, नहीं आती तो फिर भी मैं आपको इसको समझा दूंगा।
देखो आपको किसी जगह लेट जाना है, लेटने के बाद आपको अपने हैंड ऐसे रखना है, ऐसे करके, और पैर को पूरा पीछे को ले जाना। यहीं से आपको अपने पैर आगे की ओर किक मारना है। उतनी समय आपको अपने हैंड भी पुश करना है ज़मीन पर, जितना हो सके ऐसे करके करना है। देखो ऐसे करके, ऐसे ऐसे, जितना हो सके आपको हैंड पुश करना है अपने, और पैर से आगे की ओर किक मारना है, ऐसे करके कुछ आपको मारना है। देखो ऐसे करके, ऐसे आपके पैर ऊपर जाएंगे, फिर धीरे धीरे नीचे, ऐसे करके आपको kick up मारना, ऐसे करके, ऐसे करके, देखो ऐसे ऐसे। इतनी ही समय आप लोग हैंड भी पुश कर दोगे तो आप kick up कर लोगे। तो आपको इसकी प्रैक्टिस करना है, ऐसे करके करेंगे, ऐसे आपको इसकी प्रैक्टिस करना है, ऐसे। आप देख सकते हो kick up इस प्रकार होती है। आप इस प्रकार kick up सीख सकते हो। और देख लीजिए ऐसे आप लोग इस प्रकार kick up सीख सकते हो। आपको इस प्रकार kick up आना चाहिए, ये नहीं आते तो फिर भी आप सीख जाओगे। अब देखो suicide kick up आप लोग सीख जाओगे तो बैक हैंड स्प्रिंग ज़रूर सीख जाओगे। करना कैसे देखो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको एक एक्सरसाइज फॉलो करना है, मैं आपको जो बताता हूँ। देखो आपको ऐसे करना है, देखो ऐसे करके, ऐसे करके आपको देखो इस प्रकार होना है और अपने हैंड ऐसे रखना है, ऐसे करके, देखो ऐसे करके। आपको इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना है, क्योंकि हम suicide kick up करते हैं। आपको यहाँ देखो, यहाँ आपकी बॉडी जाती है यहाँ पर, और गर्दन के बल आपको नहीं जाना है, आपको चोट लग सकती है। ऐसे करके देखो, फिर से मैं आपको बता देता हूँ। देखो ऐसे करेंगे, ऐसे ऐसे। आपको इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना है, इसी की एक्सरसाइज करो आप ऐसे करके। और आप लोग बैक रोलिंग भी कर लीजिए तो और फ़ायदा हो जाएगा। जैसे आप लोग इस तरह नहीं गिर पाते तो आप घूम जाओगे पूरा, आपको लगे नहीं। आप लोग बैक रोलिंग भी कर सकते हो कुछ ऐसे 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 कर। आप लोग बैक रोलिंग कर लीजिए। मैं आपके लिए मिट्टी पर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कुछ भाई हमारे, जैसे मैं बताता हूँ प्लेस जगह पर वहाँ पर करने लगते, तो आप लोग प्लीज़ भाई, आप लोग प्लेस जगह पर बिल्कुल भी नहीं करना। आप लोग ग्रास एरिया, सैंड एरिया, बालू या गद्दे पर या पानी पर इसकी प्रैक्टिस करें। फिर भी आपको सेफ्टी के विशेष ध्यान देना, क्योंकि लगने के बहुत ज़्यादा चांस है। डेंजरस स्टंट है, आप लोग जानते हो, क्योंकि बैक हैंड स्प्रिंग है उसी प्रकार है। आपको यहाँ पर जाना होता है, यहाँ पर देखो अभी आप मैं करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं आपको वो एक्सरसाइज एक बार और करके दिखा देता हूँ जो मैं करता हूँ, आपको भी उसी प्रकार इसकी प्रैक्टिस करना। जैसे ही आप ये सीख जाते हो ना भाई, आप बैक हैंड स्प्रिंग सीख जाओगे और बैक स्लिप भी सीख सकते हो। आपको पीछे जाने में डर आपको समाप्त हो सकता है। देखो मैं उसी प्रकार करता हूँ। देखो, अपने हैंड ऐसे रखूँगा और पैर अपने ऐसे पीछे ले जाऊँगा ऐसे, और यहीं से आप पैर आपको देखो आगे की ओर ऐसे ऐसे करते हुए, ऐसे करते हुए आगे की ओर किक मारना, फिर ऐसे लचाना, ऐसे करके ऐसे, और हैंड आपको ज़मीन पर पुश करना है। आप इससे ये वाली नॉर्मल सी किकअप सीख सकते हो और suicide किकअप भी सीख सकते हो। इसी प्रकार करना होता है और कुछ नहीं। देखो ऐसे करेंगे, मैं आपको यहाँ पर किकअप करके दिखा देता हूँ। ऐसे ये किकअप है और देख लीजिए ये किकअप। अब जो मैंने आपको एक्सरसाइज बताया, आप suicide किकअप करना है, इसी प्रकार करना है। देखो ऐसे करके पहले तो आप इसे बैठ कर प्रैक्टिस करो, ऐसे बैठेंगे, ऐसे करके ले जाएंगे, जैसे हम डी बनते हैं उसी प्रकार आपको करना है। जो मैंने अभी आपको ऐसे बताया, ऐसे करके देखो, ऐसे करके, ऐसे करके करना है आपको। अपनी बॉडी आपको यहाँ, आपकी बॉडी यहाँ ज़मीन में टक होना चाहिए, इसके बल आपको गर्दन की बल नहीं जाना, या आपको चोट लग जाएगी। और कोशिश करो आपके हैंड पहले टक हो जाए, ऐसे करके देखो, ऐसे ऐसे आपको इसकी प्रैक्टिस करते रहना, ऐसे। आप लोग देख सकते हो, पहले मेरे हैंड जाते हैं, फिर मेरी बॉडी जाती है, बॉडी ये टच होती है ज़मीन में। आप लोग इस प्रकार suicide किकअप सीख सकते हो ऐसे। यहाँ पर मैं आपको दो तीन suicide किकअप और करके दिखा देता हूँ, आप लोग भी सीख जाओगे इस प्रकार करते हो तो। आप लोग देख सकते हो बैक रोलिंग से ये फ़ायदा है। बैक रोलिंग आप करते हो तो जैसे आपकी जंप ज़्यादा हो जाएगी तो आप घूम जाओगे, आपको लगने के भी कोई चांस नहीं, इसलिए आप बैक रोलिंग भी कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो मेरी जंप ज़्यादा हुई इसलिए मैं पीछे घूम गया। ऐसे। ऐसे। फ्रेंड्स, आप लोग suicide किकअप इस प्रकार सीख सकते हो, आसान तरीके से अपने घर पर सीख सकते हो। आप गद्दे ले लीजिए या आप पैरा वैरा ले सकते हो या भूसा ले सकते हो, जो लोग गांव के वो जानते हैं। तो इस प्रकार आप लोग सीख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आपको नीचे दिए गए रेड कलर की बटन को प्रेस कर देना है, साइड में बेल आइकन भी होगी, आपको उसे प्रेस कर देना है।